Hello students, how are you? बच्चों, आज hindi की कक्षा में आपका स्वागत है। सभी बच्चे अपनी hindi की पुस्तक व्याकरण भारती, रफ कॉपी और अपनी पेंसिल लेकर बैठ जाएं और आज का सेशन ध्यानपूर्वक अटेंड करें। बच्चों, आज हमारा पढ़ने का विषय है PRAYAYAVACHI शब्द, जिसे समानार्थी शब्द भी कहा जाता है, अर्थात समान अर्थ बताने वाले शब्द। बच्चों, आज हमारा PRAYAYAVACHI शब्द पढ़ने का उद्देश्य समान अर्थ का बोध कराने वाले शब्दों के बारे में जानकारी हासिल करना है। तो आओ बच्चों, पहले हम कुछ उदाहरणों द्वारा इसे समझने का प्रयास करते हैं। जैसे यहाँ पर कुछ चित्र दिए गए हैं। पहले यह चित्र माँ का है। तो बच्चों, यहाँ पर माँ के लिए हम बहुत सारे शब्दों का प्रयोग करते हैं, जैसे माता, जननी, अम्बा। तो यह सभी शब्द माँ के PRAYAYAVACHI शब्द हैं। आगे यह एक घर का चित्र है। घर के लिए हम जैसे मकान, भवन, सदन, गृह आदि कई शब्दों का प्रयोग करते हैं। ये सभी शब्द घर के PRAYAYAVACHI शब्द हैं। आगे बच्चों देखो, यहाँ पर कमल का चित्र है। कमल के लिए हम पंकज, नीरज, सरोज आदि ये शब्दों का प्रयोग करते हैं। ये सभी शब्द कमल के PRAYAYAVACHI शब्द हैं। तो बच्चों, इन शब्दों को पढ़कर हमने ये जाना कि ये शब्द हमें समान अर्थ का बोध करवा रहे हैं। ये शब्द PRAYAYAVACHI शब्द हैं जिनका समान अर्थ होता है। तो आओ बच्चों, अब हम ये जानते हैं कि अगर हम इन PRAYAYAVACHI शब्दों का एक दूसरे के स्थान पर प्रयोग करते हैं तो क्या वाक्य के अर्थ में कोई परिवर्तन होता है। जैसे बच्चों, यहाँ पर है पेड़ हमें छाया देते हैं। पेड़ की जगह अगर हम वृक्ष शब्द का प्रयोग करते हैं जो कि पेड़ का PRAYAYAVACHI है, तो जैसे वृक्ष हमें छाया देते हैं। देखो बच्चों, अगर हमने पेड़ की जगह वृक्ष शब्द का प्रयोग किया तो इसके वाक्य के अर्थ में कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ। इसी प्रकार से बच्चों, जैसे बाग में सुंदर फूल खिले हैं, और अगर हम फूल की जगह पुष्प शब्द का प्रयोग करते हैं, जैसे बाग में सुंदर पुष्प खिले हैं, तो वाक्य के अर्थ में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। इसका मतलब है बच्चों कि अगर हम इन PRAYAYAVACHI शब्दों का एक दूसरे के स्थान पर प्रयोग करते हैं तो वाक्य के अर्थ में किसी प्रकार का कोई भी बदलाव नहीं होता। इन शब्दों को समानार्थी शब्द या PRAYAYAVACHI शब्द कहा जाता है क्योंकि इनका अर्थ समान रहता है।
तो आओ बच्चों, अब हम अपनी पुस्तक व्याकरण भारती के पाठ दस शब्द भंडार के टॉपिक पर्यायवाची शब्द का अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले अपनी पुस्तक का पेज नंबर चौंसठ निकाल लें। यहाँ पर टॉपिक पर्यायवाची का हम अध्ययन करेंगे। पर्यायवाची देखो बच्चों, जैसे हमने पहले ही पढ़ा था, समान अर्थ बताने वाले शब्दों को पर्यायवाची शब्द कहते हैं। तो यहाँ पर इसके बहुत सारे उदाहरण दिए गए, इन शब्दों को पढ़कर हम इनके बारे में जानेंगे। जैसे पहले है आग। आग यानी फायर। आग को हम और कौन कौन से नाम से पुकारते हैं? अग्नि। अग्नि के स्पेलिंग अ आधे ग को छोटी न, अग्नि। पावक, अनल। दिन, दिन से दिवस, वार, वासर। पुत्री, पुत्री यानी डॉटर। पुत्री को हम और कौन कौन से नाम से पुकारते हैं? बेटी, सुता, तन्या। पुत्र, पुत्र से बेटा, सुत, तन्य। पैर, पांव, चरण, पग। आगे बच्चों शेर। शेर को हम और कौन कौन से नाम से पुकारते हैं? सिंह, वनराज, केसरी। आगे नदी। नदी यानी रिवर। नदी का पर्यायवाची है सरिता, सलीला, तटिनी। आगे घोड़ा। घोड़ा को और हम क्या कहते हैं? अश्व। अ आधा श व, अश्व। तुरंग, गोटक। आगे बच्चों झंडा। झंडा यानी फ्लैग। झंडा को हम और क्या कहते हैं? ध्वज। आधा ध व ज, ध्वज। पताका, ध्वजा। आगे राजा। राजा को और हम क्या कहते हैं? सम्राट। स म को आ, म के पैर में र, ट, सम्राट। न के पैर में री, प, नृप। न र को एश, नरेश। आगे कमल। कमल को हम और क्या कहते हैं? हमने पहले भी पढ़ा, जलज, पंकज, सरोज और नीरज। गाय। गाय को और क्या कहेंगे? गौ। ग, ग को बड़ा ओ, गौ। गौ, ग बड़ा उ, गौ। ध को ए, न को छोटा उ, धेनु। आगे बच्चों मानव। मानव यानी ह्यूमन। मानव का पर्यायवाची है आदमी, मनुष्य। म न को छोटा उ, आधा श षटकोण य, मनुष्य, इंसान। आगे बच्चों बालक। बालक को हम क्या कहते हैं? बच्चा। ब आधा च, च को आ, बच्चा। बाल, शिशु। श को छोटी ई, श को छोटा उ।
आगे समुद्र, समुद्र यानी ओशन। समुद्र का पर्यायवाची है सागर, सिंधु, पयोधि। आगे नाव, नाव का पर्यायवाची है नौका, किश्ती। किश्ती की स्पेलिंग बोलो, क को छोटी ई, आधा श, त को बड़ी ई, किश्ती। तरिणी, त र को छोटी ई, अण को बड़ी, तरिणी। नेक्स्ट है पिता। पिता को हम और क्या कहेंगे? पितृ। प को छोटी ई, त के पैर में री, पितृ। जनक, तात। आगे घड़ा, घड़ा को और क्या कहते हैं? मटका, कलश, घट। अध्यापक, अ आधा ध य को आ प क, अध्यापक यानी टीचर। अध्यापक और क्या कहते हैं? शिक्षक, श को छोटी क्ष क, शिक्षक। गुरु, देखो बच्चों यहाँ पे ग को छोटा उ, र को भी छोटा उ, गुरु। आचार्य, बड़ा आ, च को आ, य के ऊपर रेफ। आगे बच्चों देखो हिरन, हिरन को हम और क्या कहते हैं? मृग, म के पैर में री ग, मृग। सारंग, हरिण, ह र को छोटी अण, हरिण। आगे प्रकाश, प्रकाश मीन्स लाइट। प्रकाश का पर्यायवाची रोशनी, उजाला, ज्योति। ज्योति के स्पेलिंग आधा ज, य को ओ, त को छोटी ई, ज्योति। आगे रास्ता, रास्ता का पर्यायवाची पथ, राह, मार्ग। मार्ग के स्पेलिंग म को आ, ग के ऊपर रेफ। आगे नेक्स्ट है इच्छा, इच्छा यानी विश, इसको हम डिजायर भी कहते हैं। इच्छा का पर्यायवाची अभिलाषा, कामना, चाह। नेक्स्ट is भंवरा, भंवरा यानी ब्लैक बी, इसका पर्यायवाची भौरा, भ को बड़ा ओ, ऊपर बिंदी रखो आ, भौरा। अली, भ्रमर, भ के पैर में र म र, भ्रमर। नेक्स्ट is औरत, औरत का पर्यायवाची स्त्री, आधा स त्र को बड़ी ई, स्त्री, नारी, महिला। नेक्स्ट is अमृत, अमृत यानी नेक्टर, इसको हम बोलते हैं सुधा, सोम, पीयूष, प को बड़ी ई, य को बड़ा उ, श, पीयूष। नेक्स्ट is किरण, किरण यानी रे, इसके पर्यायवाची हैं रश्मि, र आधे श को छोटी म, रश्मि, कर, अंशु। नेक्स्ट is विद्युत, विद्युत यानी इलेक्ट्रिसिटी, इसके पर्यायवाची हैं बिजली, चपला, दामिनी, द को आ, म को छोटी ई, न को बड़ी ई, दामिनी। नेक्स्ट is अंधेरा, अंधेरा की स्पेलिंग बोलो, अ के ऊपर चांद बिंदु, ध को ए, र को आ, अंधेरा। अंधेरा का पर्यायवाची अंधकार, तम, तिमिर। नेक्स्ट is साफ। साफ यानी क्लीन। इसको ही PRAYAYAVACHI हम बोलेंगे निर्मल। न को छोटे ई, म के ऊपर रेफ ल, निर्मल। स्वच्छ, आधा स व आधा च छ, स्वच्छ। शुद्ध, श को छोटा उ, ध के पैर में हलंत, ध, शुद्ध। नेक्स्ट is किनारा। किनारा के PRAYAYAVACHI तट, कूल, तीर। नेक्स्ट is गहना। गहना यानी ऑर्नामेंट। इसके PRAYAYAVACHI हैं जेवर, आभूषण। आभूषण के स्पेलिंग बोलो, बड़ा आ, भ को बड़ा उ, श षटकोण, अण, आभूषण, अलंकार। नेक्स्ट is विद्यालय। विद्यालय यानी स्कूल। विद्यालय के स्पेलिंग व को छोटी ई, ध के पैर में हलंत, य को आ, ल, य, विद्यालय। विद्यालय को हम और क्या कहते हैं? पाठशाला, गुरुकुल, स्कूल। नेक्स्ट is दरवाजा। दरवाजा मीन्स डोर। दरवाजा के PRAYAYAVACHI हैं द्वार। द के पैर में हलंत, व को आर, द्वार, किवाड़, कपाट। तो बच्चों, आज हमने इस पाठ में PRAYAYAVACHI यानी समान अर्थ बताने वाले शब्दों का अध्ययन किया। आप इस PRAYAYAVACHI शब्द की रफ कॉपी पर लिखकर दोहराई करेंगे, अपनी मम्मी पापा से चेक करवाएंगे। अगले टॉपिक के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए गुड बाय।